हेलो बच्चों, welcome back to the channel. Hope so आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि हम लोग sose का फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ दोनों के लिए। आप लोग की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि सर एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए कि फॉर्म कैसे फिलअप किया जाएगा। बच्चों, आप लोगों से ज़रा सी भी मिस्टेक ना हो इसलिए आप लोग पूरे प्रोसीजर को बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि एक छोटी सी अगर आप लोगों से मिस्टेक होती है तो उसकी वजह से आप लोगों को फॉर्म करेक्शन के लिए काफ़ी इंतज़ार करना पड़ेगा और करेक्शन विंडो एक या दो दिन के लिए ही ओपन हो पाती है और उसमें भी कई चेंजेस ऐसे होते हैं जो नहीं हो पाते। अभी मैं बताता हूँ, जैसे कि पिन कोड में सबसे बड़ी गलती करते हैं आप लोग, अपने एरिया का जो पिन कोड है उसको आप लोग गलत फिल कर देते हो और बाद में आपके नियर बाय का उसके अंदर सेंटर ही नहीं शो करता है। तो ये सब गलतियाँ आप लोगों से नहीं होनी चाहिए। चलिए हम लोग देखते हैं कि हम लोग फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे। सबसे पहले आप लोगों को edudel dot N I C dot in नाम से लॉगिन कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं गूगल पे आप लोग जाके सर्च करेंगे, यहाँ पे सबसे टॉप पे शो हो रहा है edudel dot N I C dot in. जैसे ही आप लोग एंटर करेंगे तो के सामने एक इस तरीके की वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि doctor Bhimrao Ambedkar schools of specialised excellence show कर रहा है। इस पे जैसे हम लोगों ने क्लिक किया तो हमारे पास एक नया पेज जो है ओपन हो जाएगा। ठीक है, I think little bit mistake, back जाते हैं हम लोग। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पे क्लिक करते ही हमारे सामने एक नया पेज ओपन होके आ गया। अब यहाँ पे आप लोग देखोगे इंट्रोडक्शन का पेज है, पहले इंट्रोडक्शन पे सब कुछ दिखा रखा है। ठीक है, सारी चीज़ें हैं, आप लोग डिटेल में पढ़ सकते हैं। और अगर पढ़ना नहीं चाहते हो, इसके ऊपर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल के ऊपर पूरी वीडियो है, सिलेबस वगैरह की वीडियो प्रॉपर तरीके से पड़ी हुई है, पूरे ब्लूप्रिंट को मैंने एक्सप्लेन कर रखा है। क्लास नाइन्थ का ही सिलेबस दिया गया है, उसको मैंने एक्सप्लेन किया है। क्लास इलेवंथ का सिलेबस का ब्लूप्रिंट चैनल पे नहीं है, चैनल पे है लेकिन यहाँ पे आप लोग देखोगे तो वेबसाइट पे आपको नहीं मिलेगा, तो चैनल पे आप लोग जाके विजिट कर सकते हैं। अप्लाई now पे क्लिक करेंगे तो अप्लाई now पे क्लिक करने के बाद आप लोग को कुछ इस तरीके का पेज शो होने लग जाएगा। यहाँ पे लिखा है कि sose admission for 2024, तो आपको न्यू registration करना है। न्यू registration के लिए आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे। न्यू registration पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके की डिटेल्स ओपन होके आ जाएंगी। आपको पढ़ने का मन करे तो आप लोग पढ़ सकते हैं। एज क्राइटेरिया क्या है, क्लास नाइन्थ में एडमिशन लेने के लिए थर्टीन ईयर से फिफ्टीन ईयर के बीच में होना चाहिए। ठीक है, थर्टीन ईयर कंप्लीट हो चुका हो बट फिफ्टीन ईयर से कम हो, और इलेवेंथ में एडमिशन के लिए फिफ्टीन ईयर कंप्लीट हो चुका हो और सेवनटीन ईयर से लेस देन हो।
तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। सारी इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह इसमें मेंशन की गई है। एंड में हमें क्या करना है, यहाँ जाना है और यहाँ पे टिक लगाना है, इसको ऑप्शन को टिक लगाएंगे और क्लिक here to proceed पे कर देंगे। फिर आप लोगों से पूछा जाएगा फुल नेम, आप लोग अपना फुल नेम यहाँ एंटर कर सकते हैं। जेंडर मेल या female, mobile number, mobile number बेटा वही फिल करना जो नंबर चालू है आपका, जिस पे कॉल वगैरह आती है, ठीक है, वही नंबर आप लोग एंटर करना, क्योंकि उसी नंबर पे आप लोगों का registration का कोड वगैरह आता है, ओटीपी भी आता है, ठीक है। अगर कोई भी मिस्टेक वगैरह हो जाएगी, करेक्शन करने के लिए भी ओटीपी वगैरह उसी नंबर पे आएगा, इस नंबर को आप लोग चेंज नहीं कर सकते। उसके बाद जीमेल आईडी डालेंगे। जीमेल आईडी वही डालना जो जीमेल आईडी आपकी चालू हो और जिसका पासवर्ड आपको पता हो, क्योंकि इसमें भी बहुत बच्चे मिस्टेक कर देते हैं, कहते हैं सर हमने वो वाली जीमेल आईडी डाल दी जिसका पासवर्ड हमें अब नहीं याद है। तो आप लोग एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड करने में, रिज़ल्ट डाउनलोड करने में आप लोग काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी, तो इसमें तो बिल्कुल गलती मत करना। उसके बाद एरिया का पिन कोड में भी बिल्कुल गलती मत करना, अदरवाइज़ प्रॉपर एड्रेस आप लोग फिल नहीं कर पाएंगे। तो मैंने इसको भी फिल किया। उसके बाद आप लोग किस क्लास के लिए अप्लाई करना चाहते हो वो देख सकते हो, क्लास नाइन के लिए, क्लास इलेवेंथ के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको लास्ट में है कि क्या आप लोग क्लास एट्थ, अगर नाइन्थ में एडमिशन लेना है तो क्या आप एट्थ क्वालिफाई करोगे या नहीं करोगे, और अगर क्लास टेंथ इलेवेंथ में एडमिशन लेना है तो टेंथ को पास आउट कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। तो अपने अकॉर्डिंग क्या करना है, यहाँ पे येस को कर देना है, करोगे ही करोगे, जाहिर सी बात है। Then submit कर देना। जैसे ही आप लोग सबमिट करोगे तो सबमिट करने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का, जब आप लोग ओटीपी सबमिट करोगे, ओटीपी सबमिट करने के बाद इस तरीके से आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है वो शो होने लग जाएगा। इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, अगर भूल गए या खो गया तो दोबारा से उस नंबर से रजिस्टर नहीं कर सकते आप लोग, इसलिए मैं बता रहा हूँ इसका स्क्रीनशॉट तुरंत ले लेना। स्क्रीनशॉट जैसे आप लोग ले लोगे उसके बाद आप लोग क्या करोगे, लॉगिन करोगे। तो मैं आप लोग को अब लॉगिन करके दिखाता हूँ। अब आप लोग जैसे ही उस यूज़र आईडी को और पासवर्ड को डाल के लॉगिन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स है, आपका नाम तो पहले से ही शो करेगा, फादर्स नेम आपको यहाँ पे फिल करना है, फिर मदर्स नेम फिल करना है, जेंडर आपने पहले ही फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी की बात करते हैं, कैटेगरी में आप लोग जनरल हैं, S C, S T, O B C क्या है आप लोग यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ने के बाद आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ बहुत ध्यान से फिल करना, बिल्कुल मिस्टेक मत करना, हर एक स्टेप बहुत ही आराम आराम से करना। ऑप्शन इसमें पहले से ही सेवन्थ ऑप्शन में पहले से ही नो है कार्ड नंबर। इलेवंथ ऑप्शन में आपको आधार कार्ड नंबर फिल करना है, आधार कार्ड नंबर में भी बिल्कुल गलती नहीं होनी चाहिए।
फिर उसके बाद आपका एड्रेस आएगा। एड्रेस टू में भी सेम आगे का ही कंटिन्यू करना है आप लोगों का। लोकेलिटी आपका आसपास मतलब जो क्षेत्र है क्या है वो फिल करोगे आप लोग यहाँ पे। जो पिन कोड आप लोगों ने डाला होगा उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ऑप्शन शो करेगा। इसीलिए मैंने कहा कि पिन कोड में गलती नहीं होनी चाहिए। फिर आप लोग डिस्ट्रिक्ट भी उसी के अकॉर्डिंग भर पाओगे, जो आपने पिन कोड डाला है उसी के अकॉर्डिंग आप लोग डिस्ट्रिक्ट भी भर पाओगे। तो उसके बाद यहाँ पे क्लास इलेवेंथ के लिए आप लोग अप्लाई कर रहे हो, इलेवेंथ लिखा है। योर करंट स्कूल टाइप, आप लोग अगर प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं तो आप लोग यहाँ पे रिकॉग्नाइज प्राइवेट स्कूल लिखेंगे। अगर आप लोग गवर्नमेंट एडेड स्कूल में पढ़ते हो तो एडेड गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं तो गवर्नमेंट, ठीक है, अदर है तो अदर ऑप्शन। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, your aggregate class ninth percentage, class ninth में कितनी परसेंटेज आई थी। अभी इलेवेंथ के लिए अप्लाई कर रहे हैं हम लोग, तो इसमें क्लास नाइन्थ में कितनी परसेंटेज आई थी वो फिल करना है, क्योंकि आप लोगों का क्लास टेंथ का भी एग्जाम ही नहीं कंप्लीट हुआ, तो आप लोग नाइन्थ की परसेंटेज फिल करेंगे। उसके बाद how will you hear about S O S C, आपने एस ओ एस सी के बारे में कैसे सुना, तो आप लोग जो भी इसमें से ऑप्शन है उस पर टिक लगा सकते हैं। टीचर से सुना, फ्रेंड से सुना, आपने एडवर्टाइजमेंट देखा, सोशल मीडिया पे देखा, कहाँ देखा। नेक्स्ट पॉइंट है व्हाट इज़ योर पर्पस, आप लोग किस लिए एस ओ एस सी में अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग इसे पढ़ सकते हैं, ऑप्शन पे टिक लगा सकते हैं, डजेंट मैटर, आपको जो ठीक लगे आप उस पर टिक लगा दीजिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। What do you plan to do after grade twelve, grade twelve के बाद आप लोग क्या करना चाहते हैं, हायर एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, रोजगार, क्या करना चाहते हैं। इसके बाद आप लोग क्या करेंगे, देखिए मान लो हम लोग यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट पे हमने टिक लगा दिया, यहाँ पे हमने एक्सप्लोर मल्टीपल कैरियर पाथवे पे टिक लगा दिया। उसके बाद आप लोग क्या करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट, यही मेन ऑप्शन होता है। देन उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, सिंपल सा आगे बढ़ जाना है। सिंपल जब आप आगे बढ़ जाओगे तो आप फ़ोटो अपलोड करोगे। फ़ोटो अपलोड करने के बाद बस यहाँ पे फिर आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप लोग अपनी पीडीएफ डाउनलोड कर लेना और आप लोगों का फॉर्म जो है कंप्लीट हो जाएगा। सेंटर सिलेक्शन के लिए भी ऑप्शन आएगा, सेंटर आप लोग अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपके एरिया के नियर बाय सेंटर है आप लोग उस सेंटर को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। All of you thank you for watching the video. आगे वा-, आने वाली वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहिएगा और कोई अगर अपडेट आएगी तो आप लोग को इस चैनल पे मिल जाएगी। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना होने पाए।